हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने किचन में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग को रिव्यू देने वाली हूँ आटा मेकर का। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है और अभी मैंने इसको बाय किया है और मैंने इसमें आटा पीस के भी देखा है, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। आप इसको चाहे तो रेगुलर आप यूज़ कर सकते हैं अपने घर में और ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा किफ़ायती भी है। और अगर थोड़ा सा भी आपको गेहूँ, चावल कोई भी चीज़ इसमें अगर पीसनी है तो आप इसको आसानी से पीस सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लेता है। तो आज मैं आपको इसका रिव्यू देने वाली हूँ और ये कैसे वर्क करता है ये भी मैं आपको बताने तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस आटा चक्की के बारे में पूरा रिव्यू देने वाली हूँ कि कैसे वर्क करता है, ये कैसा दिखता है और ये बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है क्योंकि इसकी जो बॉडी है वो पूरी प्लाई की बनी हुई है, मतलब कि लकड़ी की बनी हुई है, जो कि बिल्कुल भी इसमें करंट या इस टाइप का कोई भी डर नहीं है कि आपको बिजली मारेगी या ऐसा कुछ नहीं है। तो ये बहुत ही सेफ़ है, चारों तरफ से उसकी जो बॉडी है वो पूरी लकड़ी की है। तो चलिए, और इसमें मैं आपको रिव्यू दूंगी और दिखाऊंगी कि इसमें क्या-क्या है, अंदर क्या-क्या इसमें मटेरियल है और इसको कैसे यूज़ करना है। ये चारों तरफ से बहुत ही ज़्यादा सेफ है और ये जो आपको इधर जाली दिख रही है ये एयर निकलने के लिए, जब भी आटा पिसता है या फिर किसी भी चीज़ का अगर आटा पीस रहे हैं आप तो ये इसमें से एयर निकलने के लिए ये जालियां दी हुई हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह से सेफ है और किस तरह से हम इसे यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखने में भी बिल्कुल बहुत ही अच्छा लगता है और आप इसको किसी भी जगह पर रख सकते हैं। इसको रखने के लिए कोई भी आपको स्पेशल स्पेस नहीं चाहिए, कहीं पर भी आप इसे ईजिली ही रख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको रिव्यू देती हूँ और मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये देखिए, इसमें एक छोटा सा लॉक लगा हुआ है, आपको इस तरह से इसको हटा देना है और ये ईजिली ही खुल जाएगा। तो चलिए इसको पहले खोल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए आटा मेकर देखने में कुछ इस तरह से है और ये ऊपर वाला जो पोर्शन है ये देखिए, यहाँ से आटा जो भी गेहूं है, चावल है या जो भी चीज़ आपको पीसना है वो इसमें डालना है। और इसमें ये कुछ जालियां दे रखी हैं, आपको कितना मोटा पीसना है, पतला पीसना है, तो इसमें जालियों के नंबर दे रखे हैं कि आपको किस नंबर की जाली आप लगा सकते हैं। तो इसमें बहुत ही पतला, बहुत ही मोटा, जिस तरह का भी आपको पीसना है उस तरह की जाली आप यूज़ करिए। और ये वाला जो पोर्शन है इसमें हम गेहूँ, चावल जो भी आपको पीसना है वो डालेंगे। और इसकी जो कैपेसिटी है वो आपकी पाँच किलो की है, आप एक बार में इसमें पाँच किलो तक की चीज़ें पीस सकते हैं। और ये ब्रश दे रखा है फिर इसको क्लीन करने के लिए, जैसे आटा जो है वो कहीं लग गया है तो उसको आप क्लीन कर सकते हैं। ये वायर दे रखा है, इस तरह से यहाँ से वायर ले जाके फिर आप इसे प्लग में लगा लीजिए।
और फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे सारा इंस्ट्रक्शन दे रखा है और जालियों का नंबर भी दे रखा है कि अगर आप गेहूँ चावल पीस रहे हैं तो किस नंबर की आप लगाएँगे जाली, फिर गेहूँ, चना, ज्वार अगर साथ में पीस रहे हैं तो किस तरह का लगाएँगे। जो भी चीज़ इसमें लिख रखा है कि आपको किस तरह की जाली का यूज़ फिर कहाँ करना है। और इसमें सावधानियाँ भी दे रखी हैं। सावधानियों में मेन आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़ अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें कोई भी लोहे की चीज़ बिल्कुल भी ना जाए, बिल्कुल भी छोटा सा भी लोहा जो है वो इसमें ना जाए गलती से। इसलिए जो भी आप गेहूँ चावल पीसे उसको बिल्कुल क्लीन करके पीसे। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट ये देखिए, इसको हम इस तरह से पहले खोल लेते हैं। खोलने के बाद ये अलग नहीं होता, बस आपको इस तरह से इसको पीछे कर देना है और ये देखिए, ये इस तरह से आप खोल देंगे। इसमें जो भी गेहूँ, चावल या जो भी ज्वार, आप मक्का, चना, जो भी कुछ पीसना चाहते हैं वो पिस जाएगा आराम से। ये देखिए, इसी में आएगा उधर से ऊपर से होते हुए। और यहाँ से पिसते हुए फिर ये देखिए इसमें जाली लगी हुई है, ये बारीक एक नंबर की जाली जो है वो इसमें ऑलरेडी दे रखा है। तो इस जाली से छनते हुए जो भी कुछ हम पीसेंगे वो यहाँ पर नीचे की ओर जाता रहेगा और जाली जो है वो हम यहाँ पर सेट करेंगे। और नीचे ये देखिए ये कपड़ा लगा हुआ है, इसमें ऊपर से पिसते हुए आटा जो है वो इसके अंदर नीचे ड्रम दे रखा है, इसमें जाएगा। और ड्रम के ऊपर ये देखिए प्लास्टिक का ये जो एक रिंग लगा हुआ है, इसमें ये देखिए लॉक भी लगा हुआ है। ये देखिए इसके अंदर इसमें जो भी आटा है वो पिसकर आएगा। और फिर आपको पीसने के टाइम इसको इस तरह से लॉक को लगा देना है। जो और जब ये पिस जाएगा तो फिर लॉक को आप आराम से खोल लीजिए और ड्रम को बाहर निकाल के फिर आप अच्छे से जो भी आटा आपका पिसा है आप उसको निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स, इस ड्रम की जो कैपेसिटी है वो 10 केजी की है। इसमें एक बार में 10 किलो तक का जो आटा है वो पिस के इसमें कलेक्ट हो सकता है। फिर आप इसको इस तरह से बंद कर दीजिए और बंद करने के बाद फिर जो इसका लॉक है इसको बिल्कुल भी लगाना ना भूलें। इसको फिर से आप इस तरह से लॉक कर दीजिए। फ्रेंड्स, इसमें मोड भी दे रखा है ज़ीरो और वन। वन मोड में बाजरी और ये सब चीज़ें पीसने के लिए है, मतलब कि जो मोटी चीज़ें हैं। और जब ज़ीरो नंबर पे मतलब कि जब गेहूँ या फिर जिस चीज़ का आपको आटा पतला करना है उसके लिए आप ज़ीरो मोड का यूज़ करिएगा। तो फ्रेंड्स, ये इस प्रोडक्ट की बहुत अच्छी खासियत है कि ये बिल्कुल सेफ प्रोडक्ट है और इससे कोई भी हानि आपके घर में किसी को नहीं होने वाली है। और जब आपका मन चाहे तब आप इसमें गेहूँ पीसिए और तुरंत इसे यूज़ करिए। तो ये सेफ प्रोडक्ट है, साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। और एक और बात, ये बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा आपका बिजली भी नहीं खींचने वाला। जब आप मशीन को एक घंटा चलाएंगे तब ये सिर्फ एक यूनिट मतलब सात से आठ रुपए की ये सिर्फ बिजली यूज़ करेगा।
तो फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा बिजली भी नहीं खींचने वाला है और इसके साथ ये कवर फ्री है जो कि बहुत ही ज़्यादा इसको प्रोटेक्ट करने वाला है कि इसमें किसी भी तरह का कोई भी मार्क नहीं लग जाए, अगर घर में बच्चे हैं तो कुछ चला ना दे, इसलिए ये कवर दिया गया है। तो आप इस कवर को हमेशा इस पर लगा के रखिए, जब यूज़ करना है तब आप इसे हटा दीजिए। तो ये देखने में भी बहुत ही ईजी, ये देखिए बिल्कुल सिंपल सा लग रहा है और देखने में कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो तो फ्रेंड्स, अगर आपने स्विच को ऑन कर दिया और इसका ढक्कन अगर खुला हो तो इसमें एक म्यूजिक बजती है जो कि अभी बैकग्राउंड में बज रही है। तो आपको पहले ही स्विच को ऑन नहीं करना है। जब आप अपना प्रोडक्ट यानी कि गेहूं, चावल जो भी आपको पीसना है, जब आप उसको डाल दे तभी आप ऑन करें, अदरवाइज इसमें म्यूजिक इस तरह से बजने लगेगी। तो फ्रेंड्स, इसकी कैपेसिटी पाँच किलो की है, तो मैं पाँच किलो के लगभग ही इसमें चावल डालूंगी और चावल को डाल के तब हम इसको पीसेंगे। तो चलिए पहले मैं चावल को इसमें पाँच किलो के लगभग डाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, पाँच किलो के लगभग मैंने इसमें डाल लिया। आप, आप चाहें तो पाँच किलो से कम भी डाल सकते हैं, बट ज़्यादा नहीं डालना है। डालने के बाद आपको इस ढक्कन को बंद कर देना है और फिर स्विच को ऑन कर देना है। स्विच को ऑन करने के बाद आपको इस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, आप इसको बिल्कुल छोड़ दीजिए। आपको जो काम करना है आप अपना काम करते रहिए और जैसे ही ये पिस जाएगा, जैसे ही ये अपना सारा काम कंप्लीट कर लेगा, फिर से इसमें वही म्यूजिक बजेगी जो अभी पहले बज रही थी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए पंद्रह या बीस मिनट लगे हैं इसमें पाँच किलो तक के चावल को पीसने के लिए। ये देखिए चावल पिस गया है और इसको आप जैसे ही इसका डोर ओपन करेंगे ये मशीन अपने आप बंद हो जाएगी। ये सब बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा सेफ है। अगर आपने ऑन भी करके छोड़ दिया है और बच्चे अगर इसका ओपन कर देते हैं डोर, तो ये मशीन काम करना बंद कर देती है, तो ये सेफ भी है। तो इस तरह से आप पहले कपड़े को अच्छे से झाड़ दीजिए, जिससे कि अगर इसमें जो भी आटा लगा हुआ है वो ड्रम के अंदर आ जाए। ड्रम के अंदर आने पे फिर इसका जो लॉक है आपको वो ओपन कर देना है। उसके बाद जो भी ड्रम में आपने आटा पीसा है उसको बाहर निकाल लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए चावल जो है वो अच्छे से पिस गया है। ये देखिए बहुत ही महीन और बिल्कुल जैसा आप यूज़ करना चाहते हैं, जैसा आप जाके आटा चक्की पे पिसवाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से पिसा है और बहुत ही अच्छा ये प्रोडक्ट है। और इसको आप ज़रूर से ज़रूर खरीदिए अपने घर में, जो जैसे कि आपको तुरंत आटा पीसना है आप तुरंत आटा पीस के और इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। तो फिलहाल ये देखिए आटा जो है वो बहुत ही अच्छे से पिस गया है। तो फ्रेंड्स, ये आटा मेकर बहुत ही किफ़ायती चीज़ है, आप सभी को इसको अपने घर में ज़रूर रखना चाहिए। तो मैंने इसको डायरेक्ट सेलर से ख़रीदा है, इसलिए ये मुझे फोर्टीन थाउजेंड में पड़ा। बट आप शायद शॉप लेने जाएंगे तो थोड़ा सा महंगा मिल सकता है, या फिर अलग अलग सिटीज़ में अलग अलग रेट भी हो सकता है। तो आपके यहाँ कितने का मिलेगा ये आप एक बार जाके शॉप पे पता करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कि आपके यहाँ ये कितने का मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस आटा मेकर को खरीदिए और यूज़ करिए, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट किएगा। Thank you.